जय हिंद साथियों, मैं अली स्वागत करता हूं आपका फिर से आपके अपने यूट्यूब परिवार Exam Charger में। बच्चे हम लोग जो हैं यहाँ से Delhi police को ध्यान में रखते हुए आज अपने यूथ कंपटीशन का जो प्रैक्टिस सेट नंबर एक है वो हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है। अब हम यहाँ से अपने प्रैक्टिस सेट लगाएंगे। अभी ये जो है आपका प्रैक्टिस सेट है जीके का, जीके एंड जीएस का है बच्चे। और दिन में आपको जो प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड होंगे वो मैथ्स और रीजनिंग के होंगे। वो किसके होंगे? मैथ्स और रीजनिंग के होंगे। तो चलिए सभी को ध्यान में रखते हुए आज से हम अपनी क्लास से स्टार्ट कर लेते हैं। और ये जो है प्रैक्टिस सेट जो है आपको मतलब डेली प्रोवाइड किए जाएंगे। तो चलिए हम अपनी वीडियो को बहुत अच्छे से इसको स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। चलिए चलते हैं, आज का पहला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल यहाँ से क्या है? सवाल है the blue umbrella पुस्तक किसने लिखी है? The blue umbrella, मेरे भाई पहले तो ये पता होना चाहिए कि the blue umbrella किसकी लिखी हुई पुस्तक है। तो चलिए अगर the blue umbrella की बात की जाए कि किसकी लिखी हुई है तो आप कहेंगे भैया the blue umbrella किसकी है? रस्किन बॉन्ड की है। किसकी? रस्किन बॉन्ड की है the blue umbrella, ठीक है। इसके बाद एक और इनकी पुस्तक है, उस पुस्तक का नाम क्या है तो आप बताओगे ए फ्लाइट ऑफ पिंजन्स, ठीक है। Over street still grey in Dehra, ये भी इन्हीं की है, रस्किन बॉन्ड की, ठीक है। आगे है अरविंद अडिंगा जो पहले नंबर पर है, तो इनकी the white tiger है, बहुत अच्छी है। क्या? The white tiger, white tiger, चलिए यहाँ लिखा नहीं जा रहा इस पेन से, मैं ऐसी बता देता हूँ, the white tiger है इनकी, ठीक है, बहुत अच्छी आ, मतलब पुस्तक है। और भाई आर के नारायण की मैं बात करूं तो इनकी है स्वामी एंड फ्रेंड्स, इनकी एक पुस्तक है। और झुम्पा लाहिड़ी की बात की जाए तो झुम्पा लाहिड़ी की कई सारी पुस्तकें हैं, the name सेक इनकी है, the lowland इनकी है, ठीक है, बहुत सारी पुस्तकें हैं झुम्पा लाहिड़ी की। तो ये जो सवाल है आपका, इस सवाल का आंसर आपके का क्या हुआ है आप बताएंगे, ऑप्शन नंबर बी हुआ है। और हाँ, आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी आप लोगों का स्कोर बैठे वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लोगों को छापना है, ठीक है मेरे भाई, अपना स्कोर आप लोगों को छाप देना है। चलिए दूसरे सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। दूसरा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है खाली स्थान को भारत के स्कॉटलैंड के रूप में जाना जाता है। मेरे भाई किसको जाना जाता है? गंगटोक क्या है मेरे भाई? सिक्किम की राजधानी है। कुर्ग एक स्थान है जो कहाँ है हमारे, आप कहेंगे भैया ये कर्नाटक में है। दार्जिलिंग ये एक राजधानी है, ओ सॉरी मतलब दार्जिलिंग की चाय बच्चे आपने बहुत सुना होगा, असम में है दार्जिलिंग। और मेरे भाई शिमला जो है, शिमला हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। तो बच्चे इन तीनों में से क्या आंसर होगा आपका, आप लोग जल्दी से बताएं। तो देख लीजिए, बात अगर इसके आंसर की की जाए मेरे भाई के क्या आंसर होने वाला है, तो यहाँ से देख लीजिए, आप कहेंगे भैया कि इस सवाल का आंसर होगा हमारे का ऑप्शन नंबर बी, कुर्ग। क्या होगा मेरे भाई? कुर्ग। ये क्या है? कर्नाटक में एक जगह है। क्या है? कर्नाटक एक, एक जगह है भाई कुर्ग। क्या प्रसिद्ध पर्यटक स्थल भी कह दो। ये पश्चिमी घाट में है मेरे भाई, ये पहाड़ों और पहाड़ियों के बीच में। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान भी यहीं पर है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। और इसको ही क्या कहते हैं? भारत का स्कॉटलैंड भी कहते हैं, और इसी को ही कर्नाटक का कश्मीर भी कहा जाता है। किसको? कुर्ग को। तो इस सवाल का आंसर आपके का क्या है? ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला सवाल है आपका, टिड्डा के कान उसके खाली स्थान पर स्थित होते हैं। मतलब टिड्डा के कान कहाँ होते हैं? एंटीना में होते हैं, पंखों में होते हैं, पैरों में होते हैं या पेट में होते हैं। तो मेरे शेर ये जो तीन नंबर का सवाल है इसकी अगर मैं बात कर दूं तो आप कहेंगे भैया टिड्डा के कान जो होते हैं उसके पेट में होते हैं। कहाँ होते हैं? उसके पेट में होते हैं टिड्डे के कान। तो बच्चे बहुत अच्छा सवाल है, जो टिड्डा होता है उसके कान कहाँ होते हैं? आप कहेंगे उसके पेट में होते हैं। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं, जो चार नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है, मंगलोर की संधि पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके हस्ताक्षर हुए थे? मेरे भाई कौन था? क्या अरकोट के नवाब थे, टीपू सुल्तान था, हैदराबाद के निजाम थे या बाजीराव द्वितीय था? तो मेरे शेर इस सवाल के आंसर की अगर मैं बात कर लूं तो इस सवाल का आंसर ऑप्शन नंबर बी मतलब टीपू सुल्तान। बच्चे कौन? Option number B Tipu Sultan. और ये संधि हुई कब थी अगर ये आपसे पूछ लिया जाए तो आप कहेंगे भैया सत्रह सौ चौरासी में ये संधि हुई थी। कब? सत्रह सौ चौरासी में। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल बहुत अच्छा है। सवाल है खिचड़ी, उत्तरायण और लोहरी खालिस्तान त्योहारों के विभिन्न नाम हैं, मतलब होली के हैं, गणेश चतुर्थी के हैं, दशहरा के हैं या मकर संक्रांति के हैं। जो पाँच नंबर का सवाल है मेरे वीर, ये आप लोग बताएंगे क्या होता है। तो इस सवाल का आंसर आएगा हमारे का क्या? Makar Sankranti, option number D. बच्चे क्या मकर संक्रांति ऑप्शन नंबर डी जो है ये है। ठीक है मेरे भाई, चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं। अगला सवाल छह नंबर का आपके सामने स्क्रीन पर है कि भारत के पहले चंद्रयान अन्वेषण को क्या कहा गया था? जो भारत, भारत का पहला चंद्रयान अन्वेषण था उसको क्या कहा गया था? तो आप कहेंगे भैया कि जो चंद्रयान अन्वेषण था उसको क्या कहा गया था? चंद्रयान फर्स्ट कहा गया था। बच्चे क्या चंद्रयान फर्स्ट उसको कहा गया था, चंद्रयान फर्स्ट। ठीक है, और चंद्रयान फर्स्ट इसको कहा गया था। और 2008 में ये क्या है बच्चे, स्थापित किया गया था। कब? अगर सन पूछ ला आपसे, आप कहेंगे 2008 में। और कहाँ से स्थापित किया गया था तो आप बताएंगे श्री हरिकोटा का जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है वहां से इसको मतलब प्रक्षेपण किया गया था। ठीक है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से 22 अक्टूबर 2008 को। ठीक है मेरे वीर, चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं बच्चा। अगला सवाल देख लीजिए, सात नंबर का आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है बैंकिंग के संदर्भ में ए डी एफ का पूर्ण रूप क्या है? बच्चे बैंकिंग के संबंध में जो ए डी एफ है उसका पूर्ण रूप क्या है? तो आप बताएंगे भैया ए डी एफ का पूर्ण रूप जो है वो क्या है। बच्चे यहाँ से देख लीजिए क्या है, एक्चुअल डाटा फ्लो है, ऑल डे फाइनेंस है, या ऑटोमेटेड डाटा फ्लो है, या ऑटोमेटेड डिजिटल फ्लो है। तो बच्चे ये जो सात नंबर का सवाल है, इस सवाल का आंसर आपके का क्या है? Option number C, automated data flow. बच्चे क्या है? ऑटोमेटेड डाटा फ्लो है, ठीक है। ये जो है आरबीआई ने अपने कार्य को करने के लिए ये जो है स्टार्ट किया था, ठीक है। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि मानव शरीर में उस एंजाइम का नाम बताएँ जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। मानव शरीर में उस एंजाइम का नाम बताएँ जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। बच्चे प्रोटीज है, लाइपेन है, पेप्टी, पेप्टिडेज है या एमाइलेज है। तो बच्चे यहाँ से जो आठ नंबर का सवाल है मेरे शेर, उसका अगर हम बात किया जाए तो उसको क्या है? एमाइलेज है। क्या है बच्चे? एमाइलेज, ठीक है। क्या है ये? आप कहेंगे भैया एमाइलेज है। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है बच्चे। सवाल यहाँ से क्या है कि निम्नलिखित में से किन भारतीय शहरों को उनकी स्थिति के कारण जीरो माइल सिटी, मतलब क्या जीरो माइल सिटी के रूप में जाना जाता है बच्चे? किन्हें? नागपुर को, हैदराबाद को, दिल्ली को या अहमदाबाद को। तो आप लोगों को बताना है मेरे शेर किसको कहा जाता है। तो देख लीजिए मेरे भाई, इस सवाल का आंसर हमारे का ऑप्शन नंबर ए मतलब नागपुर को कहा जाता है। बच्चे किसको कहा जाता है? नागपुर को कहा जाता है, ठीक है। महाराष्ट्र के प्रमुख नगर नागपुर को क्या मेरे भाई जीरो माइल सिटी कहा जाता है, ठीक है। क्यों? अंग्रेज नागपुर को भारत के केंद्र बिंदु मानते थे। कौन? अंग्रेज जो है नागपुर को भारत का केंद्र बिंदु मानते थे, इसलिए यहाँ जीरो माइलस्टोन का निर्माण किया गया, ठीक है मेरे शेर। चलिए बहुत अच्छा, बहुत गजब। अगला सवाल दस नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है कि सम्राट अकबर के दरबार में टोडरमल कौन थे मेरे भाई? शिक्षा मंत्री थे, संस्कृत मंत्री थे, स्टाफ प्रमुख थे या वित्त मंत्री थे? यहाँ से आप लोगों को इस सवाल का आंसर बताना है दसवें नंबर के। तो आप बताएँगे भैया इस सवाल का आंसर था ऑप्शन नंबर डी। क्या जो टोडरमल थे वो क्या थे? फाइनेंस मिनिस्टर थे, मतलब वित्त मंत्री थे। मेरे भाई क्या थे ये? वित्त मंत्री थे टोडरमल, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत गजब। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल जो ग्यारह नंबर का है आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, करने की कोशिश कीजिए। यहाँ से सवाल है आपका, किस भारतीय ने परिधान डिजाइन के लिए वर्ष उन्नीस सौ बयासी में एकेडमी पुरस्कार जीता था? रितु बेरी ने जीता था, नीता लूला ने जीता था, भानु अथैया ने जीता था या रितु कुमार ने जीता था? तो बच्चे ग्यारह नंबर के सवाल का आंसर आप बताएँगे कि उन्नीस सौ बयासी में जो जीता था ये, ठीक है मेरे भाई, तो ये किसने जीता था? आप कहेंगे भैया ये भानु अथैया ने जीता था। किसने? भानु अथैया ने जीता था, ठीक है, बहुत बढ़िया। किस लिए भाई? देखो इनको जो है ऑस्कर भी मिला था, ठीक है, और ये गांधी फिल्म के लिए मिला था इनको। अगला सवाल आपका बारह नंबर का मेरे शेर क्या है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर स्वतंत्र भारत के पहले मंत्री थे। क्या थे? रक्षा, श्रम मंत्री थे, कानून मंत्री थे, वित्त मंत्री थे या रक्षा मंत्री थे? तो बच्चे बारह नंबर की बात की जाए तो भीमराव अंबेडकर क्या थे? भारत के प्रथम क्या थे? कानून मंत्री थे। क्या थे मेरे भाई? कानून मंत्री थे, ठीक है। और ये भारत के क्या थे भाई? कानून मंत्री थे, ठीक है, बहुत गजब, बहुत बढ़िया। अगर बात की जाए कि इन्हें जो है भारत रत्न कब मिला था, ठीक है मेरे भाई, भारत रत्न कब मिला था, तो आप कहेंगे 1990 में। कब मिला था? 1990 में, ठीक है। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे शेर। अगला सवाल देखो जो तेरह नंबर का है, आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, करने की कोशिश कीजिए बच्चे। तो सवाल यहाँ से क्या है, तेरहवा हमारा सवाल है मेरे भाई कि जब जब हार निश्चित हो जाती है तो पुरुष को साका या शक नामक एक अनुष्ठान करना होता है जो कि उनकी अंतिम लड़ाई थी जिससे वे वापस नहीं आ सकते। भाई ये किसने, मतलब कहाँ चलता था, तो आप कहेंगे मराठाओं में, सिखों में, मुगल में या राजपूतों में। तो आप कहेंगे भाई ये चलता था कहाँ, राजपूतों में चलता था। कहाँ मेरे शेर, ये राजपूतों में चलता था, ठीक है, बहुत गजब, बहुत बढ़िया। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला जो चौदह नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, सवाल यहाँ से है कि चूना पत्थर एक तल छट्टी होता है जो प्रमुखतः किससे बना होता है चूना पत्थर। तो आप बताएँगे भैया जो ये चूना पत्थर होता है क्या है नाइट्रोजन ऑक्साइड से, सोडियम क्लोराइड से, कैल्शियम कार्बोनेट से या सोडियम बाइकार्बोनेट से, किस चीज़ से बना होता है। तो आप कहेंगे भैया ये जो पत्थर बना होता है ये कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस सवाल का बिल्कुल सही है। चलिए अगला सवाल देख लीजिए, आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है भाई। पंद्रह नंबर का सवाल है कि कैसे, किसे बिहार का दुख कहा जाता है। भाई किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है मेरे शेर। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है। तो आप कहेंगे भैया कोसी रिवर को, कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। किसको? कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, कोसी को। चलिए अगला सवाल सोलह नंबर का सवाल है कि एक बैटरी खाली स्थान ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। मेरे शेर ये जो बैटरी होती है ये किसको विद्युत ऊर्जा में चेंज करती है, ताप को, यांत्रिक को, रासायनिक को या प्रकाशीय ऊर्जा को। तो जो सोलह नंबर का सवाल है आप कहेंगे भैया ये रासायनिक ऊर्जा को किसमें, विद्युत ऊर्जा में चेंज करती है, कौन, बैटरी। चलिए अगला जो सत्रह नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है यहाँ से खालिस्तान आधिकारिक तौर पर गोवा का राजकीय खेल क्या है। मेरे भाई फुटबॉल है, क्रिकेट है, कबड्डी है, हॉकी है, जो गोवा का राजकीय खेल है। तो आप कहेंगे भैया ये जो सत्रह नंबर का सवाल है यहाँ से गोवा का जो राजकीय खेल है मेरे शेर वो क्या है, फुटबॉल है। क्या है, फुटबॉल है, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा है और जनसंख्या के हिसाब से चौथे नंबर का सबसे छोटा है, कौन, हमारा गोवा। अगला है खालिस्तान ने आगरा को अपने साम्राज्य की राजधानी बनाया था। भाई किसने बनाया था, जहांगीर ने, शाहजहां ने, सिकंदर ने या हुमायूं ने। तो बच्चे अठारह नंबर के सवाल का आंसर क्या होगा, आप कहेंगे भैया अठारह नंबर के सवाल का आंसर है सिकंदर लोदी। मेरे शेर किसने बनाया था, सिकंदर लोदी ने इसको बनाया था। कब, देखो बच्चे अगर मैं बात कर लूं पंद्रह सौ चार ईस्वी में उसने आगरा शहर की स्थापना की थी, ठीक है, ठीक है भाई, स्थापना की थी किसने, सिकंदर लोदी ने। तो बहुत बढ़िया। चलिए अगला सवाल देखो मेरे शेर क्या है यहाँ से उन्नीस नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है कि भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड जिसे हम सेबी कहते हैं की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सेबी की स्थापना। तो आप कहेंगे भैया सेबी की स्थापना जो हुई थी सन उन्नीस सौ बयानवे में हुई थी। मेरे शेर कब हुई थी? आप कहेंगे सन उन्नीस सौ बयानवे में हुई थी। अगर पूरी डेट पूछ ले तो आप कहेंगे 30 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे। कब? 30 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे में हुई थी किसकी? सेबी की स्थापना। चलिए अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है, 20 नंबर का सवाल है, पद्म विभूषण पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन थे? मिशेल फरेरा थे, पंकज आडवाणी, विश्वनाथ आनंद या सचिन तेंदुलकर। तो जो 20 नंबर का सवाल है मेरे शेर, उसकी अगर मैं बात कर लूं तो ये कौन थे? आप कहेंगे ये विश्वनाथन आनंद थे। कौन थे? विश्वनाथन आनंद थे। और इनको पद्म विभूषण जो मिला था ये 2007 में मिला था। मेरे शेर कब मिला था अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे 2007 में मिला था। चलिए अगला सवाल हमारे पास स्क्रीन पर लग चुका है, करने की कोशिश कीजिए भाई। सवाल यहाँ से बच्चे क्या है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है बिल्कुल लगा हुआ। ये सवाल अच्छा सवाल है मेरे भाई, करिए बच्चे इस सवाल को कीजिए जो आपके सामने स्क्रीन पर वर्तमान समय में है। तो सवाल यहाँ से है, खालिस्तान शासकों ने खजुराहो में अपनी धार्मिक राजधानी स्थापित की थी। भाई किन शासकों ने की थी? यहाँ से अगर बात की जाए तो आप कहेंगे भैया जो 21 नंबर का सवाल है उस सवाल का आंसर है चंदेल ने। किसने भाई? चंदेल ने की थी। चंदेल ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल सही है। अगला 22 नंबर का सवाल है कि अलीगढ़ आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो अलीगढ़ आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था अगर इस बात का आंसर पूछा जाए आपसे तो आप कहेंगे भैया सर सैयद अहमद खां के द्वारा अलीगढ़ आंदोलन जो है शुरू किया गया था, ऑप्शन नंबर डी। किसके? सर सैयद अहमद खां के। ठीक है मेरे शेर, बिल्कुल सही है। तो कब अगर पूछ लिया जाए कब, तो आप कहेंगे ये भाई 1875 में। कब? 1875 में। अगला सवाल देख लीजिए क्या है। सवाल है चुंबकीय क्षेत्र, क्षेत्र की माप की इकाई क्या होती है? बच्चे चुंबकीय क्षेत्र की टेस्ला होती है, एम्पियर होती है, ओम, ओम होती है या कोबाल्ट होती है। तो आप कहेंगे जो 23 नंबर का सवाल है उस सवाल का आंसर है हमारे का ऑप्शन नंबर ए, क्या? टेस्ला। भाई क्या है? टेस्ला। चलिए अगला सवाल आपका 24 नंबर का है कि जून 2023 में विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया गया? बच्चे जून 2023 में जो विश्व शरणार्थी दिवस मनाया गया था तो वो कब मनाया गया था मेरे शेर? आप कहेंगे भैया 20 जून को मनाया गया था। कब? 20 जून को। ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही है, 20 जून को। और इसका अब की बार जो विषय था वो क्या था? आप कहेंगे होप अवे फ्रॉम होम। क्या था? Hope away from home. और जो विश्व शरणार्थी ये है शरणार्थी संगठन का मुख्यालय, ये आपके जेनेवा में है। कहाँ है बच्चे? स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छा। अगला सवाल देखो क्या है। सवाल 25 नंबर का आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है पुस्तक the world of times songs of life death and the spring के लेखक कौन हैं? तो बच्चे इस पुस्तक के लेखक कौन है? जो 25 नंबर का सवाल है, आप कहेंगे भैया इस पुस्तक के लेखक कौन है? Sarojini Naidu. Option number B बिल्कुल सही है।
चलिए अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने सन 1876 में खालिस्तान की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी आप लोगों को बताना है। तो आप कहेंगे क्या इंडियन एसोसिएशन की, ओरिएंटल एसोसिएशन की, तथागत एसोसिएशन की या बंगाल एसोसिएशन की? तो बच्चे आप कहेंगे सत्येंद्रनाथ बनर्जी ने तो भाई 1876 में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी बच्चे, इंडियन एसोसिएशन। चलिए 27 नंबर का सवाल है मेरे भाई के कन्नौज की लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1524 में, 1540 में, 1536 में या 1556 में? तो आप कहेंगे कि भैया कन्नौज की लड़ाई जो लड़ी गई थी, 27 नंबर के सवाल का आंसर क्या होगा आपके का? ऑप्शन नंबर बी होगा 1540। बच्चे 1540 किस किस के बीच? तो आप कहेंगे शेरशाह सूरी। कौन? शेरशाह सूरी और एक साइड कौन था? हुमायूं था। कौन था एक साइड? हुमायूं। शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच ये लड़ी गई थी। चलिए अगला सवाल जो 28 नंबर का आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, सवाल है कि भारत का राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहाँ है बच्चे? राजकोट है, कोची है, अंडमान निकोबार है या नई दिल्ली है? तो आप बताएंगे जो 28 नंबर का सवाल है ये हमारा कहाँ है मेरे शेर? नई दिल्ली है। बच्चे कहाँ है? नई दिल्ली है। चलिए अगला 29 नंबर का सवाल है कि लूसी बोली किस राज्य में बोली जाती है बच्चे? लूसी एक बोली है, मणिपुर में बोली जाती है, केरल में बोली जाती है, मिजोरम में बोली जाती है या गोवा में बोली जाती है। तो आप कहेंगे लूसी जो है ये कहाँ भाई? मिजोरम में बोली जाती है। लूसी कहाँ बच्चे? मिजोरम में बोली जाती है। चलिए अगला 30 नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है भाई, तरल पदार्थ से गैस में परिवर्तन होने की प्रक्रिया क्या कहलाती है या उसको क्या कहा जाता है? बाष्पीकरण, निस्तारण, अवक्षेपण या घनीकरण। तो बच्चे यहाँ से जो 30 नंबर का सवाल है, इस सवाल का आंसर क्या होगा आपका? आप कहेंगे भैया ये बाष्पीकरण होगा। क्या होगा? बाष्पीकरण। देखो जैसे आपने देखा होगा किसी तालाब में पानी भरा हुआ होता है और वो जो है बच्चे गैस बनकर उड़ जाता है, तो ये क्या होता है? बाष्पीकरण होता है। अगला सवाल आपका जो 31 नंबर का सवाल है मेरे भाई क्या है? तुकारोई की लड़ाई कब लड़ी गई थी? सोलह सौ पैंसठ में, सोलह सौ मतलब पंद्रह सौ छियालीस में, पंद्रह सौ बत्तीस में या पंद्रह सौ पिछहत्तर में? तो ये इकतीस नंबर का सवाल है मेरे शेर, इस सवाल का आंसर क्या है आपका? आप कहेंगे भैया ये लड़ाई जो सोलह सौ पैंसठ में लड़ी गई थी। कब? सॉरी इकतीस सोलह सौ पैंसठ में नहीं मेरे भाई, क्या है इसमें नहीं, ठीक है बच्चे, ये इसमें नहीं लड़ी गई थी, ठीक। ये इकतीस नंबर का जो सवाल है ये है आपका क्या? पंद्रह सौ पिछहत्तर में मेरे भाई किस में लड़ी गई थी? पंद्रह सौ पिछहत्तर में लड़ी गई थी। किस किस के बीच? तो आप कहेंगे कि अकबर के जो सेनापति थे मुनीम खान के नेतृत्व में ये लड़ी गई थी भाई। और कहाँ के शासकों से? तो आप कहेंगे अफगान शासक दाऊद से, ठीक है मेरे भाई। चलिए अगला सवाल बच्चे देखो ये क्या है हमारा जो बत्तीस नंबर का सवाल है। सवाल है उस तत्व की पहचान कीजिए जो पृथ्वी की बाहरी परत में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। क्या ऑक्सीजन पाया जाता है, सिलिकॉन, हाइड्रोजन या आयरन? बच्चे इन चारों में से क्या पाया जाता है? तो आप कहेंगे भैया इन चारों में से पाया जाता है सबसे ज्यादा ऑक्सीजन। क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन। अगला सवाल है संसद में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस पर अंतिम निर्णय कौन लेता है? वित्त मंत्री, उपराष्ट्रपति, अध्यक्ष या प्रधानमंत्री। तो बच्चे यहाँ से जो तैंतीस नंबर का सवाल है, इसकी अगर मैं बात कर लूँ तो अनुच्छेद 110 में धन विधेयक का उल्लेख किया गया है बच्चे, और इसका कौन लेता है? आप कहेंगे स्पीकर लेता है। भाई कौन लेता है? स्पीकर लेता है। कौन? स्पीकर। ठीक है बच्चे, अंतिम निर्णय कौन लेता है? आप कहेंगे भैया स्पीकर लेता है, अध्यक्ष लेता है। चलिए अगला सवाल देखो क्या है यहाँ से, अगर चौंतीस नंबर के सवाल की बात की जाए कि रेहकू के कीम या काउरी शोल किस राज्य में पारंपरिक परिधान है बच्चे? नागालैंड में, असम में, झारखंड में या उड़ीसा में? तो जो चौंतीस नंबर का सवाल है, इसकी अगर मैं बात की जाऊं इस सोल की, तो ये सोल कहाँ बच्चे? आप कहेंगे भैया नागालैंड में। कहाँ? नागालैंड में। ठीक है, बहुत बढ़िया जी, नागालैंड के बिल्कुल बच्चे, नागालैंड के अगर मुख्यमंत्री की बात कर लूं तो नेफ्यू रियो है। कौन है? नेफ्यू रियो है। और नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा। ठीक है, चलिए अगला सवाल मेरे शेर आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है, जब स्थानान स्थानापत्र स्थानापत्र उत्पादकों की कीमत में वृद्धि होती है तो मांग वक्र रेखा में क्या परिवर्तन होगा? तो मांग वक्र रेखा की बात कर लूं तो बच्चे बाहर की ओर खिसकेगी। किसकी ओर खिसकेगी? आप कहेंगे भैया बाहर की ओर खिसकेगी। चलिए अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है बच्चे। सवाल है कि भारतीय संसद के परिप्रेक्ष्य में शून्यकाल किसे कहते हैं बच्चे? तो शून्यकाल आप कहेंगे प्रश्नकाल के बाद का समय, प्रश्नकाल से पहले का समय, संसदीय कार्यवाही के उत्तरार्ध का समय, संसदीय कार्यवाही के पूर्वार्ध का समय। तो बच्चे छत्तीस नंबर का सवाल है, इसकी अगर मैं बात कर लूँ तो शून्यकाल जो है हमारा बारह बजे से स्टार्ट होकर एक बजे तक चलता है। बच्चे बारह बजे से स्टार्ट होकर एक बजे तक चलता है और ये बिल्कुल प्रश्न काल के तुरंत बाद आता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही है, बारह से एक का समय। अगला सवाल देख लीजिए क्या है, सैंतीस नंबर का सवाल आपका है, सह्याद्री पर्वतमाला भारत के से लेकर सुदूर दक्षिणी भाग कन्याकुमारी तक फैली हुई है बच्चे, कहाँ से कहाँ तक है? मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान या उत्तर प्रदेश? तो आप बताएंगे भैया सैंतीस नंबर के सवाल का आंसर है ये गुजरात, गुजरात से लेकर के कन्याकुमारी तक फैली हुई है। चलिए अगला सवाल जो अड़तीस नंबर का है आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है। सवाल है निम्नलिखित में से किसे भारत की विशाल घाटी भी कहा जाता है बच्चे? गंगानी विशाल घाटी को, गांधी कोटा की विशाल घाटी को, चंबल नदी घाटी को या लैतलम, लैतलम की घाटी को बच्चे? तो अड़तीस नंबर के सवाल का आंसर आप बताएंगे कि भैया जो आंध्र प्रदेश की है कौन सी बच्चे? आप कहेंगे गांधी कोटा। क्या गांधी कोटा की विशाल घाटी को ये कहते हैं। और ये बच्चे क्या है, ये जो है इसकी खासियत यह है कि तीन सौ फीट नीचे पेन्नार नदी बहती है इसके नीचे बच्चे, ठीक है, तीन सौ फीट नीचे। चलिए अगला सवाल देख लीजिए क्या है यहाँ से उनचालीस नंबर के सवाल की बात की जाए तो क्या है, कंपनियों की उत्पादकता में वृद्धि की आर्थिक वृद्धि में आर्थिक वृद्धि का आर्थिक प्रभाव क्या है बच्चे? घरेलू सकल घरेलू उत्पाद में कमी है, सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि है, या राष्ट्रों और उनकी आर्थिक स्थितियों में भिन्न भिन्न प्रभाव हो सकते हैं या सकल घरेलू उत्पाद में कोई बदलाव नहीं हुआ है। तो आप कहेंगे उनचालीस नंबर के सवाल की अगर मैं बात कर लूँ तो इस सवाल का आंसर आपके का क्या है? ऑप्शन नंबर बी है बच्चे, सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल जो 40 नंबर का है आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है बच्चे। सवाल है कि भारत का सुदूर पूर्वी बिंदु कौन सा है? बोखा है, मोको कचांग है, दाउल चारा है या किबुथु है? बच्चे 40 नंबर के सवाल का आंसर आप देंगे तो आप कहेंगे भैया कि भारत का सुदूर पूर्वी बिंदु किबुथु है जो अरुणाचल प्रदेश में है। बच्चे क्या है? किबुथु है जो कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। अगर पश्चिमी की बात कर लूँ तो गोरा मोता है, अर्थात गुहर मोती भी इसको कहते हैं। उत्तरी की बात कर लूँ तो इंदिरा कोल है और दक्षिणी की बात कर लूँ तो इंदिरा पॉइंट है बच्चे। अगला सवाल इकतालीस नंबर का सवाल है कि सबसे बड़ा तारामंडल किसे माना जाता है बच्चे? डोराडो को माना जाता है, कक्ष को माना जाता है, हाइड्रा को माना जाता है या एंटीला को माना जाता है? तो आप कहेंगे जो इकचालीस नंबर का सवाल है इसका आंसर मेरे शेर क्या है? ऑप्शन नंबर सी हाइड्रा। क्या बच्चे? हाइड्रा है, ठीक। चलो बहुत गजब, बहुत बढ़िया। चलो अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, बयालीस नंबर का बच्चे सवाल है कि ओरियन तारामंडल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? हंटर के नाम से, प्रीडेटर के नाम से, फाइटर के नाम से या पाइपर के नाम से? बच्चे जो बयालीस नंबर का सवाल है उस सवाल की अगर मैं बात कर लूँ तो इसको जो है हंटर के नाम से भी जाना जाता है। ओरियन को हंटर के नाम से भी जाना जाता है। बहुत गजब। अगला तैंतालीस नंबर का सवाल है कि बॉन्ड योर बैंक वाक्यांश का प्रयोग किस शब्द किस खेल में किया जाता है बच्चे? फुटबॉल में, क्रिकेट में, वॉलीबॉल में या हॉकी में? तो जो 43 नंबर का सवाल है इसकी अगर मैं बात कर लूँ, bond your bank back, bond your back वाक्यांश का प्रयोग जो है बच्चे कहाँ किया जाता है? तो आप कहेंगे ये किया जाता है बैंड योर बैक मतलब क्रिकेट में। किस में बच्चे? आप कहेंगे भैया कि इसका प्रयोग जो क्रिकेट में किया जाता है। <clears throat> ठीक है, बहुत गजब, बहुत बढ़िया। चलो अगले सवाल के पास चलते हैं बच्चे। अगला सवाल हमारा चवालीस नंबर का आपके सामने स्क्रीन पर सवाल है, निम्नलिखित भारतीयों में से कौन जापान में डार्टिगटन हॉल स्कूल के संस्थापक में से एक था? स्वामी विवेकानंद, सुभाष चंद्र बोस, दादा भाई नौरोजी या रविंद्रनाथ टैगोर? तो आप कहेंगे जो 44 नंबर का सवाल है इस सवाल का आंसर है हमारे का रविंद्रनाथ टैगोर। बच्चे कौन? रविंद्रनाथ टैगोर। चलिए अगला सवाल देखो क्या है, जो 45 नंबर का सवाल है, 2023 में बोला अहमद टिनुबू ने किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण की? बच्चे तो ये बोला अहमद टिनुबू जो थे ये किस आ, मतलब देश के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ग्रहण की है? नाइजीरिया, केनिया, सोमालिया या घाना? तो बच्चे आप बताएंगे ये इन्होंने 2030 में, मई 2030 में नाइजीरिया के, बच्चे किसके? नाइजीरिया के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण की है। ठीक है, बहुत बढ़िया।
अगला सवाल देखो, छियालीस नंबर का सवाल बच्चे आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है वेल्थ कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन किस देश में हुआ? हाल ही में जो ग्लोबल ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस थी यूके में हुआ है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में हुआ है, इटली में हुआ है, जापान में हुआ है, सॉरी जर्मनी में हुआ है। तो जो छियालीस नंबर का सवाल है इसकी अगर मैं बात कर लूँ, ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस 2023 का जो उद्घाटन हुआ है वो लंदन यूके में हुआ है। बच्चे कहाँ? लंदन यूके में हुआ है। चलिए अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। अगला सवाल बच्चे आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, करने की कोशिश कीजिए। सवाल यहाँ से है कि जून जून 2023 में किस राज्य में प्रसिद्ध बिहू कुहू महोत्सव मनाया गया? बच्चे मणिपुर, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश या नागालैंड? बच्चे बिहू कुहू, तो यहाँ से आपको बिहू कुहू की अगर बात की जाए 47 नंबर के सवाल की, तो आप कहेंगे जून 2023 में ये जो है बच्चे कहाँ मनाया गया है? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया है। बहुत गजब, बहुत बढ़िया, ठीक है बच्चे। अगला सवाल देख लीजिए क्या है, 48 नंबर का सवाल यहाँ से आपके सामने है। सवाल है कि एमएसएमई क्षेत्र की नई परिभाषा के अनुसार कितने रुपए के निवेश पर उद्यम को माइक्रो श्रेणी में रखा जाएगा? बच्चे 25 लाख, 75 लाख, 1 करोड़ या 1 करोड़। अच्छा ये 15 करोड़ है मेरे भाई, ये 15 करोड़ है, देखो इंग्लिश में सही है, ऑप्शन नंबर डी 15 करोड़ है, इंग्लिश में सही लिखा हुआ है। तो बच्चे आप कहेंगे मई 2020 के अनुसार जो है इसको 1 करोड़ किस श्रेणी में रखा जाएगा बच्चे? 1 करोड़ की श्रेणी में इसको रखा जाएगा। चलिए अगला उनचास नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि जून 2023 में किसे जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार के लिए चुना गया है? आप कहेंगे मोहम्मद यूनुस को, सलमान रुश्दी को, तस्लीमा नसरीन को या इनमें से कोई नहीं। यहाँ से आप लोगों को बताना है उनचास नंबर का सवाल। तो बात अगर की जाए इसकी उनचास नंबर के सवाल की, तो जून 2023 में भारतीय मूल के प्रसिद्ध ब्रिटिश लेखक कौन है? सलमान रुश्दी। बच्चे कौन? सलमान रुश्दी को चुना गया है। किसको चुना गया है? आप कहेंगे सलमान रुश्दी को इसके लिए चुना गया है। चलिए अगले सवाल, और आज का मतलब इस प्रैक्टिस सेट का हमारे का लास्ट सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, बच्चे करने की कोशिश कीजिए। सवाल यहाँ से क्या है देख लीजिए। सवाल है स्वदेशी रूप से विकसित भारी बजनी टारपीडो टारपीडो का समुद्र के भीतर सफल परीक्षण किया गया है। इस टारपीडो का नाम आपको बताना है, क्या नाम है? ब्रह्मास्त्र है, वरुणास्त्र है, सूर्यास्त्र है या इनमें से कोई नहीं है। तो आप बताएंगे कि 6 जून 2023 को इसका जो है बच्चे ये बजनी टारपीडो जो समुद्र के भीतर परीक्षण किया गया। और इसके अगर नाम की बात कर लूँ तो इसका नाम क्या है? ब्रह्मास्त्र है। बच्चे क्या है इसका नाम? ब्रह्मास्त्र है। तो देख लीजिए मेरे भाई, ये 50 के 50 प्रश्न आपके पूरे हो चुके हैं। आप जल्दी कमेंट बॉक्स में छापिए कि आपके 50 में से कितना स्कोर हुआ है मेरे शेर। और मेरी मेहनत अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। कल फिर मिलते हैं एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए सभी बच्चों को जय हिंद।